मुझे आशा है कि आपको पिछला भाग पसंद आया होगा तो आज शुरू करते हैं अगला भाग जिसमें अगले 10 प्रश्णों को व्याख्या के साथ समझते हैं प्रतियक प्रश्ण के लिए समय 10 सेकंड्स मिलेंगे जिसमें पढ़ने के लिए 5 सेकंड्स और उत्तर देने के लिए 5 सेकंड्स होंगे हौकी में कॉर्नर हिट कहां से ली जाती है बैक लाइन, सेंटर लाइन, 25 गजरेखा, गोल लाइन मेरा अथन दौड की दूरी कितनी होती है 43.195 किलोमेटर 42.195 किलोमेटर 41.185 किलोमेटर 40.165 किलोमेटर किस खेल में 3 सेकंड्स नियम लागू किया जाता है बास्केट बॉल, कबडडी, खोखो, टेबल टेनिस खेल की शीर्श फॉर्म किस पर निर्भर करती है प्रशिक्षन, देहिक सीमा, आहार, उपकरण सफलता और विफलता गतिविधियों को सीखने में किस से संबंधित है प्राप्ति की लालसा की ताकत, प्रदर्शन में उत्तरोत्तर सुधार का इरादा महत्वा कांक्षा का स्तर, संतुष्टी और क्लेश का नुभव संस्थान की चार दीवार के भीतर आयोजित प्रतियोगिताएं हैं इंट्रामूरल, एक्स्ट्रामूरल, इंडोर प्रतियोगिताएं, आउट्डोर प्रतियोगिताएं एथलेटिक व्यक्तित्व की विशेशताओं में किसे छोड़ कर सभी शामिल हैं? आत्म विश्वास, बहिर मुखता, लड़ने की भावना, समर्पन निम्नलिखित में से क्या खेल कार्यक्रम का पहला कदम है? निर्देशन करना, कर्मचारी रखना, योजना बनाना, बजट बनाना इंट्राम्यूरल कार्यक्रम छात्रों में कैसी भावना उत्पन्न करता है? उपलब्धि, भागीदारी, हास्य, आनंद प्रतियोगिता योजना के ब्लूपरिंट को क्या कहा जाता है? प्रोध्योगिकी, युक्ती, नीती, कौशल इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद मुझे आशा है कि आपने आज बहुत सी चीजें सीखी होंगी आपके लाइक्स, कमेंट्स और सदस्यता मुझे आप लोगों के लिए और अधिक प्रयास करने के लिए प्रोधसाहित करती है तो दिल खोल कर अपनी बातों को कमेंट में लिखे मेरे चैनल को शेयर, लाइक और सबस्क्राइब करना न भूलें ताकि मैं आपके लिए इस तरह के और वीडियो लाता रहूं मिलते हैं फिर अगले पार्ट में